अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबह बखैर प्यारे बच्चों। बच्चों, हम अक्सर जानवरों या परिंदों की आवाज़ों की नकल करते हैं, करते हो ना? हम्म, मिसाल के तौर पर कुत्ते की आवाज़ की नकल। बोलो तो, कुत्ता कैसे चिल्लाता है? हम्म, भू भू, वेरी गुड। बिल्ली की आवाज़, बिल्ली की आवाज़ की नकल निकालो, वेरी गुड, म्याऊं म्याऊं। और चिड़िए की आवाज़, वेरी नाइस, चू चू। और कौवे, कौवे किस तरीके से चिल्लाते हैं? वेरी गुड, काय काय। ये हुई जानवरों और परिंदों की आवाज़ों की नकल। लेकिन बच्चों, क्या तुमने कभी इन जानवरों और परिंदों की चाल यानी हरकत हरकत की नकल की है? नहीं की ना? तो चलो आज हम अपना ये शौक़ भी पूरा कर लेते हैं। तो फिर बच्चों निकालो अपनी दरसी किताब Khele Kare Sikhe का सफ़ा नंबर आठ, दो अशारिया दो, नकल उतारते हुए हरकत, जानवरों की चाल। देखो क्या करना है हमें, जानवरों की चाल यानी हरकत की क्या करना है हमें, नकल उतारना है, नकल निकालना है। तो फिर हो जाओ तैयार बच्चों, जानवरों और परिंदों की हरकत की नकल करने का मज़ा लेने के लिए तैयार हो? वेरी गुड। देखो यहाँ पर सबसे पहले देखो ये बच्चा क्या कर रहा है। हम्म, दोनों पैरों पर उकड़ू बैठा है और उसके दोनों हाथ कहाँ पर है? ज़मीन पर सामने है। देखो ये किसकी नकल कर रहा है? मेंढक की तरह फुदकना। देखो किसकी हरकत की नकल कर रहा है ये? मेंढक की। मेंढक क्या करती है बच्चों? फुदकती है। मेंढक की तरह फुदकना। जैसा इंसान चलते हैं वैसा मेंढक जो चलता है उसे क्या क्या कहते हैं? फुदकना। क्या कहते हैं? फुदकना। मेंढक की तरह फुदकना। देखो बच्चों, ये जो नकल है आपको अपने घर पर करनी है। तो फिर करें ये हरकत। हम्म, वेरी गुड। अब देखो यहाँ पर हाथी की चाल। देखो हाथी किस तरीके से चलता है, झूम झूम कर चलता है ना, अपनी मौज में मस्त रहता है वो। तो देखो उसके लिए किस तरीके से हरकत करनी है, नकल कैसे करनी है। दोनों पैर अपने बाजू में रखना है थोड़े से दूर, और क्या करना है, एक हाथ से कान पकड़ना है और दूसरा हाथ इस हाथ के बीच में से बाहर निकालना है और इस तरीके से चलना है। तो फिर ये किसकी हरकत हुई बच्चों? हाथी की, हाथी की चाल। तो फिर करे बच्चों इस तरीके से। हम्म, किसकी नकल कर रहे हो आप? हाथी की चाल की नकल कर रहे हो। वेरी गुड। अब देखो यहाँ पर, देखो इस तस्वीर को देखते ही पता चल जाएगा कि किसकी नकल कर रही है। शाबाश, किसकी? घोड़े की। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है घोड़े की चाल। देखो घोड़े की चाल के लिए क्या करना है हमें, दोनों हाथ सामने और एक पैर पीछे और एक पैर आगे। ऐसा क्यों करना है? क्योंकि घोड़ा क्या करता है बच्चों? दौड़ता है। और इस तरीके से क्या करना है फिर तुम्हें? दौड़ना है। तो फिर ये किसकी हरकत हुई? घोड़े की चाल की नकल।
अब देखो यहाँ पर लड़के ने क्या किया, दोनों हाथ सामने की ओर और पंजे नीचे फैलाए हुए और दोनों पैर पीछे, और दो, दोनों में क्या है, फासला है। हाथों में भी थोड़ा फासला है और पैरों में भी थोड़ा फासला है। देखो तो ये किसकी चाल है, ऊँट की चाल। देखो ऊँट किस तरीके से चल, चलता है, इस तरीके से चलता है। तो फिर ये हरकत तुम्हें करनी है, करे फिर। हम्म, वेरी गुड। अब देखो यहाँ पर फौरन पहचानो क्या कर रही है लड़की। वेरी गुड, मोर की तरह नाच रही है। मतलब ये किसकी चाल हुई फिर, मोर की चाल। देखो मोर इस तरीके से नाचता है ना, मोर का क्या होता है, वो नाचते वक्त एक पैर जमीन पर और एक पैर क्या होता है उसका ऊपर होता है, और उसका जो पिसारा होता है वो क्या होता है, फैला हुआ होता है। इसलिए हमें हाथ के ज़रिए बताना है और इस तरीके से क्या करना है, एक पैर पर नाचना है, थिरकना है। तो फिर ये किसकी चाल हुई बच्चों, मोर की चाल। करे फिर इस तरीके से। हम्म, वेरी गुड। देखो फिर से ये बच्चा किसकी नकल कर रहा है, किसकी हरकत की नकल उतार रहा है, मेंढक की। मेंढक की तरह फुदकना। मेंढक क्या करती है बच्चों, फुदकती है। ये किसकी नकल कर रहा है, हाथी की चाल। हाथी की हरकत को क्या कहते हैं, हाथी की चाल। अब यहाँ देखो ये किसकी हरकत कर रही है, घोड़े की। तो घोड़े की भी क्या कहते हैं फिर, घोड़े की चाल। ऊँट भी जो चलता है, ऊँट की हरकत को भी क्या कहते हैं, ऊँट की चाल। और मोर जो नाचता है, मोर जो हरकत करता है, उसे भी क्या कहते हैं बच्चों, मोर की चाल। समझा फिर आपको बच्चों, ये एक्टिविटी आपने की है, सरगर्मी की है आपने, मजा आया ना, वेरी गुड। अब देखो यहाँ पर तस्वीर में दिखाए हुए जानवरों और परिंदों जैसी हरकत यानी चाल करो। अब आपको ये हरकत भी क्या करनी है, इन जानवरों की हरकत भी क्या करनी है आपको दोबारा करनी है। देखो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, खरगोश। क्या है ये, खरगोश। खरगोश की हरकत की आपको क्या करना है, नकल करना है। तो फिर कैसे करेंगे बच्चों, चारों पैर क्या है उसके करीब है, तो तुमने भी क्या करना है, दोनों हाथ दोनों पैर नीचे की तरफ रखना है और इस तरीके से दौड़ लगानी है, दौड़ना है या चलना है। उसी तरह घोड़ा, देखो घोड़े की चाल यहाँ पर दिखाई हुई है, इस तरीके से आपको हरकत करना है। अब यहाँ पर है तीसरा मोर। मोर की भी चाल क्या करेंगे आपको, देखो यहाँ तस्वीर में बताए हुए तरीके से आपको मोर की हरकत की नकल उतारना है। तो फिर बच्चों समझा क्या सीखे हमने आज, किसकी किसकी चाल सीखे, मेंढक की तरह फुदकना, हाथी की चाल, घोड़े की चाल, ऊंट की चाल और मोर की चाल। तो फिर बच्चों ये हरकत करो और क्या करो, मज़ा लो। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे कल एक नए वीडियो के साथ, नए मजमून के साथ और नए सबक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। घर रहो, महफूज रहो।